लिए power grid corporation of India यानी कि PGCIL की तरफ से डिप्लोमा ट्रेनी की recruitment लेके आ रहे हैं। परमानेंट जॉब है, रेगुलर जॉब है, सैलरी बहुत अच्छी 27,000 पर मंथ यहाँ पे आपको मिल जाएगी। इसी के अलावा सिविल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर यहाँ पे कम्प्लीटली एलिजिबल हैं, तो एक बहुत अच्छा मौका है आप सबके लिए। जो लोग इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसका proper eligibility criteria, selection procedure, form को भरना कैसे है, इसकी लास्ट डेट और इसकी सारी जानकारी मैं आपको अपने इस वीडियो में देने वाला हूँ। So friends, welcome to my channel civil engineering destination for regular job updates. चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको सबका सीधा डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली अगर आप गेट या ई एस 2023 या 24 की तैयारी कर रहे हैं, तो unacademy की तरफ से आपके लिए नए बैचेस स्टार्ट होने जा रहे हैं। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे as soon as possible enrol कर सकते हैं। यहाँ पे आपका विजन बैच स्टार्ट हो रहा है 23 मार्च से, जो कि बाइलैंग्वेज रहने वाला है और सिविल के लिए बैच चालू है। इसी के अलावा यहाँ पे आपकी स्टील स्ट्रक्चर स्टार्ट हो रही है, शाम के साढ़े छः बजे से आपकी क्लासें चालू हैं। फिर वर्ब बैच है जो कि इंग्लिश में रहेगा और इसी के अलावा स्पार्क बैच है जो कि मार्च तेईस से स्टार्ट होने वाला है। हिंदी इंग्लिश में भी आपका बैच, इंग्लिश में भी में ये आपका बैच रहने वाला है, ठीक है। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे ज़रूर ज़रूर इनरोल कर सकते हैं। इसी के अलावा यहाँ पे देखिए प्राइस हाइक होने जा रहे हैं unacademy पे, तो अगर आप लोग चाहते हैं Subscription लेने के लिए तो ले सकते हैं। इसके लिए आपको मेरा कोड यूज़ करना है CED140। अभी आप प्राइस लिस्ट देख पा रहे होगे, ये सिर्फ और सिर्फ 24 मार्च तक ही वैलिड है। इसके बाद इसके रेट अपने आप बढ़ जाएंगे। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे इनरोल कर सकते हैं एज सुन एज पॉसिबल, ठीक है। आ, बाकी इसकी थोड़ी और बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए कमिंग संडे को unacademy Combat भी होने जा रहा है, जहाँ पे आपको 20 क्वेश्चन करने होंगे 60 मिनट में। 27 मार्च 2022 को ये आपके लिए शेड्यूल्ड है, सुबह के 11 बजे से स्टार्ट होगा। ये एकदम फ्री में है। यहाँ जो जीतेगा उसको उसको 100% unacademy की स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। बाकी उसी के हिसाब से उनको स्कॉलरशिप भी मिल जाएगी। और इसी के अलावा हर एक टेस्ट के बाद उसका डिटेल वीडियो सॉल्यूशन भी यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल हो जाएगा, ताकि अगर कोई आपकी डाउट है या कोई प्रॉब्लम है तो आप उसे बाद में क्लियर भी कर सकते हो। तो I think सारी बात आपको समझ में आ गई होगी। जो लोग चाहते हैं as soon as possible enrol कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए भी के लिए इतना ही। अब हम लोग सीधे बात कर लेते हैं आज की recruitment के बारे में। तो ये निकल के आ रही है power grid corporation of India limited PGCIL। यहाँ पे से नॉर्दर्न रीजन की तरफ से recruitment निकल के आ रही है डिप्लोमा ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए, इलेक्ट्रिकल और सिविल की पोस्ट के लिए। पोस्ट आपकी रेगुलर है, परमानेंट जॉब रहने वाली है। यहाँ पे से लद्दाख रीजन की तरफ से recruitment लेके आ रहे हैं। Diploma trainee electrical, number of पोस्टें नाइन है, जनरल के लिए फोर है, एसटी के लिए चार, ईडब्ल्यूएस के लिए एक और एक्स सर्विसमैन के लिए एक है। फिर डिप्लोमा ट्रेनी सिविल के लिए नंबर ऑफ पोस्टें टू हैं और इसी के अलावा जनरल के लिए यहाँ पे दो ही पोस्टें हैं। फिर यहाँ पे diploma trainee electrical Kashmir region है, यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्टें फाइव निकल के आ रही हैं। ये जो आपकी पोस्ट है इसको आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो, एज सच कुछ दिक्कत नहीं है, ठीक है। आ, इसी के अलावा बात कर लेते हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन के बारे में। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन देखिए थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए, तभी यहाँ अप्लाई करने पाएंगे, बट सेवेंटी परसेंट ऑफ मार्क्स। इसी के अलावा थोड़ी सी और बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर आपने बी ई बी टेक या फिर एम ई एम टेक किया है और अगर डिप्लोमा के बाद किया है तभी अप्लाई अप्लाई कर सकते हो। अगर विदाउट डिप्लोमा ट्वेल्थ के बाद सीधे बी टेक किया है तो उस केस में यहाँ पे आप लोग एलिजिबल नहीं हो। तो ये इसका मेन क्राइटेरिया है। और अपने ही डिसिप्लिन से होना चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट 27 रखी गई है जनरल वालों के लिए, बाकी एज पर नॉर्म्स एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा। सैलरी की बात कर लेते हैं, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ। इसी के अलावा जब आप लोग रेगुलर हो जाओगे, परमानेंट हो जाओगे, तो यहाँ पे आपकी यहाँ पे आपको जेई की पोस्ट में दे दिया जाएगा एस वन लेवल पे, और उसके बाद यहाँ पे आपकी सैलरी पच्चीस हज़ार से बढ़ के हो जाएगी, ठीक है, I D S scale में। इसी के अलावा जो भी बेनिफिट्स होते हैं सब यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपका सर्विस एग्रीमेंट रहेगा, यहाँ पे आपका आपको ढाई लाख का सर्विस एग्रीमेंट साइन करना होगा जो कि मिनिमम मिनिमम तीन साल का रहेगा। और एस सी एस टी वालों के लिए एक लाख पच्चीस हज़ार का यहाँ पे एग्रीमेंट रहने वाला है। सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे आपका एक रिटन टेस्ट होगा, सी बी टी होगा, जो कि मिनिमम टू आवर्स का रहेगा। यहाँ पे उसके दो पार्ट्स होंगे, जो पार्ट्स वन होंगे उसमें क्वेश्चन होगा आप ही के डिसिप्लिन से, वो वन ट्वेंटी क्वेश्चंस रहने वाले हैं। पार्ट टू यहाँ पे आपका एप्टीट्यूड का रहने वाला है, जिसमें आपकी vocabulary, English, quantity aptitude, reasoning और जी के जी एस ई सब आ जाएगी। ये फिफ्टी क्वेश्चंस का रहेगा, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग वन बाय फोर्थ की चलेगी। इसी के अलावा जो लोग आपको यहाँ पे फोर्टी परसेंट स्कोर करना होगा, उसके बाद यहाँ पे उसका एक छोटा सा इंटरव्यू भी हो जाएगा। जो लोग दोनों फेसेस को क्लियर करेंगे उनका जाके सिलेक्शन होने वाला है। टेस्ट सेंटर यहाँ पे आपको श्रीनगर, जम्मू और चंडीगढ़ में ही मिल जाएंगे, इसके अलावा कहीं नहीं मिलने वाला है। बाकी जैसा भी होगा कोविड के हिसाब से आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। मिनिमम एज लिमिट एटीन ईयर्स रखी गई है यहाँ पे, ठीक है। बाकी इसी के अलावा में मिनिमम डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। इसी के अलावा थोड़ी और बात कर लेते हैं इसकी। इसका एक ऑनलाइन फॉर्म है, हर प्रोसीजर ऑनलाइन है। एप्लीकेशन फ़ीस इसकी देखिए तीन सौ रुपये रखी गई है और एस सी एस टी के लिए कोई भी फीस नहीं है। इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट इसकी 20 अप्रैल 2022 रहने वाली है। इसी के अलावा जो इसका एग्जामिनेशन है जून 22 तक आपका हो जाएगा। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पर as soon as possible enrol कर सकते हैं। इसी के अलावा जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं इनकी वेबसाइट पे जाके फॉर्म भर सकते हैं। बाकी आपको पूरी जानकारी हमारी वेबसाइट से मिल जाएगी। मैंने इसे अपनी वेबसाइट पे अपडेट कर दिया है, लिंक भी आपको सीधा डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So thank you and God bless all of you.